हेलो फ्यूचर आइटन्स, कैसे हो आप लोग। जैसे कि आपको पता है कि हमारे चैनल पर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का चैनल सीरीज चल रहा था और मैंने पहला चैप्टर करा दिया था charge, electric field and Coulomb's law वाला एंड डायपोल मोमेंट वगैरह, ये जो चैप्टर है गॉस लॉ से पहले जो भी चैप्टर है वो मैंने करा दिया था, ठीक है। तो आज मैंने सोचा है कि JEE Advanced के PYQ करा देते हैं। तो मैं अब इस तरह से अब, अ, वीडियो बनाऊंगा। पहले मैं कैमरे से शूट करता था तो उस तरह से वीडियो बनाता था, आज मैं ऐस, इस तरह से वीडियो बनाऊंगा। अगर आपको ये मेथड अच्छा लगता है, ये इस तरह से मैं, अ, आपको चीज़ें दिखा दूँ कि ये माइनस, ये क्यू चार्ज है, यहाँ पर ये इस तरह से फोर्स लग रहा है, इस तरह से फोर्स नहीं लग रहा है, जो भी है। तो अगर इस तरह से आपको पसंद आता है तो प्लीज़, अ, लाइक करना और कमेंट कर देना कि हाँ ये सही है, ठीक है। कमेंट कर देना कि ये सही है। और तो ये इस क्वेश्चन को करते हैं तो शायद आपको सही लगे। तो देखो यहाँ पर दे रखा है कि एक रेगुलर हेक्सागोन, अ, हेक्सागन है, ठीक है। तो ये रहा इस तरह से है, और इसकी साइड में इसकी, अ, इसके चारों तरफ कोई, अ, प्लस मतलब plus Q plus Q plus Q plus Q और ये प्लस, अ, ये ओनली एक्स चार्ज है कोई, अब इसी की इसकी वैल्यू नहीं दे रखी है, ठीक है। तो इस तरह से रखे हैं कि मतलब सब, अ, रेगुलर रख दिए गए हैं, मतलब सारे जो चार्जेस हैं बिल्कुल एकदम सिमेट्रिकली रख दिए हैं। और सिमेट्रिकली कैसे रखे हैं ये कि जो ये साइड्स है ना, ये वाली साइड, इस साइड के परपेंडिकुलर रखा गया है और ओ से, अ, ओ से चार्ज की तरफ, मतलब ओ से एक लाइन इस पर परपेंडिकुलर लाइन डालो, मतलब ओ से इसके ओरिजिन से, अ, या इसके सेंटर से इसकी साइड पर परपेंडिकुलर एक लाइन डालो और इस तरह से इसको रखा गया है, ठीक है। तो जितनी डिस्टेंस यहाँ से यहाँ तक ये वाली डिस्टेंस है, उतनी ही डिस्टेंस पर यहाँ से यहाँ तक रखा गया है चार्ज को, ठीक है। जैसे यहाँ की मान लो डी है, जैसे यहाँ की डी है, तो उतनी ही दूरी पर डी दूरी पर ये यहाँ पर रखा गया है चार्ज को, ठीक है, इस तरह से रखा गया है। तो मतलब सेंटर से इसकी लाइन पर, इसकी साइड पर जो परपेंडिकुलर लाइन डालेंगे उसकी लेंथ मान लो डी है, तो उसी से दूर डी डिस्टेंस पर किसी चार्ज को इस तरह से रखा है। और ये किस तरह से वो रखा गया है कि 90 डिग्री एंगल बना रहा है इस तरह से, ठीक है, 90 डिग्री एंगल बना रहा हुआ है इस तरह से, ओके। इधर ये 90 डिग्री, ऐसे इधर ये 90 डिग्री, ऐसे सब मतलब 90 डिग्री पर रखे हैं, ठीक है, इस तरह से, ओके। और इस हेक्सागन की जो साइड है, ये साइड, इसकी लेंथ ए है, ठीक है, इसकी लेंथ क्या है, ए। और क्वेश्चन में पूछा है what, uh, which of the following statement is are correct in SI unit, ठीक है, आर करेक्ट। तो ये बहुत ज़रूरी है, आपको जब क्वेश्चन करते हो आपको ये जानना जरूरी है कि ये क्या पूछ रहा है, आर करेक्ट, करेक्ट वाले ऑप्शंस पूछ रहा है। कभी-कभी बोलता है, बोलता है कि which of the following is are not correct, ठीक है। तो आप इस चीज़ को मार्क करना, जब भी आप क्वेश्चन करते हो आप इस चीज़ को इस तरह से मार्क कर लिया करेंगे, करेक्ट वाले आंसर पूछ रहा है तो जो भी करेक्ट होगा मैं उसे क्लिक, अ, टिक करना है, ओके। तो पहला क्वेश्चन है when x equal to q magnitude of electric field at origin is zero. तो देखो जब अगर ये क्यू होगा, अगर ये क्यू होगा, मान लो ये क्यू होगा, तो क्या होगा कि ये सेंटर पे Electric Field पूछा है, इसके सेंटर पे Electric Field पूछा है, तो सेंटर पे हर चार्ज का जो डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब हर चार्ज की जो डिस्टेंस होगी सेम अमाउंट सेम होगी। तो जैसे ये प्लस क्यू, मतलब सब सिमेट्रिकली होंगे, सब सिमेट्रिकली होंगे। अगर देखे ऐसे लाइन खींच दो तो इधर भी सेम, मतलब इधर भी सेम टाइप का है और उधर भी सेम टाइप का है सिस्टम, ठीक है। तो जैसे ये प्लस क्यू चार्ज की वजह से Electric Field ऐसे आ रहा होगा ओरिजिन पर, ऐसे इस प्लस क्यू चार्ज की वजह से ऐसे आ रहा होगा, तो ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएँगे। ऐसे इस चार्ज की वजह से Electric Field ऐसे आ रहा होगा और इस चार्ज की वजह से Electric Field ऐसे आ रहा होगा, तो ये भी कैंसिल आउट हो जाएँगे। ऐसे ही इस चार्ज की वजह से Electric Field ऐसे आ रहा होगा और इस चार्ज की वजह से Electric Field ऐसे आ रहा होगा, तो ये भी कैंसिल आउट हो जाएँगे। अगर ये प्लस क्यू हुआ तो Electric Field जीरो होगा, ये वाला ऑप्शन हमारा सही है, this is correct. तो पहला करेक्ट हो गया, ठीक है, पहला सही है भाई। अब दूसरा देखते हैं, when x equal to minus q magnitude of electric field at origin is this. तो क्या ये वाला होगा, वो भी देखते हैं। तो देखो अब फिर से देखेंगे हम कि मान लो ये वाला, अब की बार ये माइनस क्यू चार्ज है, क्या है माइनस क्यू चार्ज, ठीक है। अब देखना, अब इन दो, पहले इन दोनों का देखते हैं। तो जैसे ये वाला प्लस क्यू चार्ज है, इसकी वजह से Electric Field इधर होगा और इस प्लस क्यू चार्ज की वजह से Electric Field इधर होगा, तो ये दोनों एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे, ठीक है। ऐसे ये प्लस क्यू चार्ज की वजह से Electric Field ऐसे होगा और इस प्लस क्यू चार्ज की वजह से Electric Field ऐसे होगा, तो ये भी एक दूसरे को कैंसिल आउट कर देंगे। इस प्लस क्यू चार्ज की वजह से Electric Field ऐसे होगा और इस माइनस क्यू चार्ज की वजह से भी Electric Field ऐसे ही होगा, ठीक है। तो ये दोनों कैंसिल आउट नहीं कर पाएँगे, इसलिए दोनों जुड़ जाएँगे, ऐड हो जाएँगे, ठीक है। तो ऐड कैसे होंगे मैं दिखाता हूँ कि अगर मैं इस प्लस क्यू की वजह से निकालना चाह रहा हूँ Electric Field, तो वो आ जाएगा A Q upon this distance two D, this distance two D, तो ये नीचे आ जाएगा टू डी, नीचे क्या आ जाएगा टू डी। और इसकी डायरेक्शन किधर होगी, अगर ये इसको मैं एक्स वाई प्लेन मान रहा हूँ मैं, तो इसकी डायरेक्शन होगी minus J cap, minus J cap, नीचे की तरफ है ना Electric Field, ठीक है। Electric Field कैसे है नीचे की तरफ, तो इसको बोल दूँगा माइनस जे कैप, ठीक है, माइनस जे कैप, ठीक है, माइनस या वाई कैप बोल देता हूँ, वाई कैप थोड़ा सही लगता है, Y cap, okay, Y direction में यूनिट वेक्टर है। ऐसे ही इस, अ, माइनस क्यू चार्ज की वजह से निकाल लेंगे A Q upon two D, same distance होगी क्योंकि जितनी डिस्टेंस, जिस, जितनी डिस्टेंस ओ से इस प्लस क्यू की है उतनी ही ओ से माइनस क्यू की रहेगी, तो ये भी टू डी आ जाएगा नीचे, टू डी। और इसकी भी डायरेक्शन किधर होगी, माइनस वाई कैप, ये भी तो इसका भी तो Electric Field नीचे होगा इस तरह से, ठीक है, ओके ओके। अब देखो दोनों अगर ओ पर नेट Electric Field निकालूँगा मैं, ओ पर नेट Electric Field निकालूँगा तो वो हो जाएगा E one vector plus E two vector, मतलब दोनों Electric Field को जोड़ दिया, ये पहला वाला ये वन है मान लो, ये वन है और ये दूसरा है, दोनों को जोड़ दो तो Electric Field आ जाएगा ओरिजिन पर Two A Q upon two D और माइनस वाई कैप, इस तरह से। ओके, अब मुझे टू डी की वैल्यू निकालनी है, मतलब डी की वैल्यू निकालनी है। डी की वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो जैसे देखो ये जो हेक्सागोन, ये, ये जो मतलब, अ, हेक्सागन होता है जब, तो ये, ये एंगल थर्टी डिग्री होता है, मतलब ये इसकी साइड इसके सेंटर पर, इसकी जो साइड्स हैं, साइड जो है एक साइड होगी वो इसके सेंटर पर थर्टी डिग्री एंगल बना रही होगी। कितना बना रही होगी, थ-, अ, सिक्सटी, सॉरी सिक्सटी बना रही होगी। तो इसका हाफ जो एंगल हो जाएगा ये कितना हो जाएगा, थर्टी, ठीक है। ये वाला एंगल कितना हो जाएगा, थर्टी, ठीक है, थर्टी हो जाएगा। अगर ये डिस्टेंस डी है, ये डिस्टेंस डी है और ये डिस्टेंस कितनी होगी भाई, क्योंकि टोटल लेंथ एल ए है तो ये डिस्टेंस हो जाएगी ए बाई टू। तो यहाँ पर आप देखोगे, यहाँ पर देखोगे आप, इधर देखोगे, ठीक है, इस, अ, ट्रायंगल में देखोगे आप, इस वाले में, तो आप देख पाओगे कि ये कुछ इस तरह से है, ये डी है, ये थर्टी डिग्री है और ये ए बाई टू है। तो आप सी-, सीधा सीधा देख सकते हो। अगर इसको मैं थोड़ा सा और रोटेट करूँ तो आप देखोगे cos thirty equal to A by two upon D, या फिर D, sorry sorry tan thirty equal to, tan thirty equal to A by two, tan thirty equal to A by two upon this D, ठीक है। तो यहाँ से आप देखोगे टेन थर्टी की वैल्यू होती है one upon root three, one upon root three और ए अपॉन ये हो जाएगा टू डी, ठीक है। तो यहाँ से टू डी की वैल्यू निकल जाएगी रूट थ्री ए, ओके, ठीक है। अब देखो, अब आप, आपका Electric Field जो ये है, आपका जो Electric Field है जो, ये कितना हो जाएगा अब आपका Electric Field, ये हो जाएगा टू ए क्यू अपॉन या two A Q upon two D, two D की वैल्यू है root three A, sorry sorry square होगा, ये स्क्वायर होगा, आई एम सॉरी, ये स्क्वायर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका टू डी का स्क्वायर हो जाएगा root three, I mean three A square. अब ए की वैल्यू रख देंगे, <clears throat> ए की वैल्यू रखेंगे one upon four pi epsilon naught, तो टू से टू कट जाएगा और थ्री से टू का मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो Q upon, uh, six pi epsilon naught A square, और किधर आएगा माइनस वाई कैप डायरेक्शन में, ओके। तो ये क्वेश्चन हो गया आपका अब बी वाला, ठीक है। तो बी हो गया, बी भी सही है क्योंकि ये इतना आ रहा है तो ये सही है, ठीक है। तो बी भी करेक्ट हो गया आपका, ए भी हो गया। अब देखेंगे, अ, पोटेंशियल वाला। तो देखो वैसे तो मैंने पोटेंशियल वाला कराया नहीं है, लेकिन आपको मैं यहाँ पर बता दूँगा पोटेंशियल किस तरह से निकालते हैं, ठीक है। किसी चार्ज का, ये चार्ज है ना, तो चार्ज का पोटेंशियल किस तरह से निकालते हैं, सेम Electric Field की तरह, तो ईजी हो जाता है, कुछ है नहीं इसमें, ठीक है।
तो जो पोटेंशियल का फॉर्मूला होता है मैं बता देता हूँ आपको। जैसा कोई प्लस क्यू चार्ज ये है, प्लस क्यू चार्ज है, और इससे मुझे आर डिस्टेंस पर, मान लो ये आर डिस्टेंस पर पोटेंशियल निकालना है। क्या निकालना है मुझे? पोटेंशियल निकालना है, पॉइंट पी पर पोटेंशियल निकालना है। तो ये पोटेंशियल यहाँ पर वैल्यू आएगी इसकी A Q upon R, simple, कुछ है नहीं। अगर ये प्लस है तो प्लस आएगा यहाँ पर, अगर ये माइनस होता तो यहाँ पर माइनस आ जाता है, सिंपल। ओके, चार्ज पर डिपेंड करता है, अगर ये प्लस चार्ज है तो यहाँ पर प्लस प्लस आ जाता है, प्लस क्यू रखते तो plus A Q upon R. अगर ये माइनस चार्ज होता तो यहाँ पर लिखते minus A Q upon R. Okay, तो ऐसे ही देखेंगे अब, uh, when x equal to, when x equal to two Q the potential at O this. तो जब x equal to two Q होगा, पहली बात तो देखो, देखो सारे, अगर ये भी टू क्यू होगा, मैं, अ, फिर से बना देता हूँ, चलो ऐसे ही छोड़ देता हूँ इसको। अब की बार ये अगर प्लस टू क्यू है, ये अगर प्लस टू क्यू है, तो एक चीज़ देखो, सेंटर पे पोटेंशियल वो निकाल रहे हैं पोटेंशियल, तो सेंटर पोटेंशियल निकालने के लिए हमें डिस्टेंस पता है टू डी और चार्ज की वैल्यू पता है क्यू, और सारे पॉजिटिव चार्ज तो सब, सबका पोटेंशियल यहाँ पर जुड़ जाएगा, ठीक है, क्योंकि पोटेंशियल एक स्केलर क्वांटिटी होता है, सबका जुड़ जाएगा। जैसे इसका आएगा A Q upon two D आएगा, इस वाले का आएगा A Q upon two D, इस वाले का A Q upon two D, इसका, इस वाले का भी A Q upon two D, और इस वाले का आएगा A into two Q upon two D, ठीक है। तो चार्ज कितने, एक दो तीन चार पाँच छः, सॉरी ये पाँच हो गए और छः सात, सात चार्ज है, तो सात चार्ज की डिस्टेंस भी सेम है, तो जो पोटेंशियल आएगा इसका वो आएगा सेवन सेवन ए क्यू, या ऐसे देख ले, देख सकते हैं five A Q upon two D आएगा पाँच चार्ज का, मतलब ये पाँच चार्ज का एक दो तीन चार पाँच का आएगा five A Q upon two D, और दूसरे का आएगा एक लास्ट बचा जो आएगा उसका आएगा A two Q upon two D. तो ये भी देखोगे आप, ये हो जाएगा seven A Q upon two D. Two D की वैल्यू रख देंगे रूट थ्री ए, और ए की वैल्यू रख देंगे कैपिटल ए, इस कैपिटल ए की वैल्यू रख देंगे one upon four pi epsilon naught, और इस टू डी की वैल्यू रख देंगे रूट थ्री ए, तो ये हो जाएगा आपका seven Q upon four pi epsilon naught, ये four root three pi epsilon naught A. Okay, तो ये भी मैच कर गया, तो हमारा ये आंसर भी सही है, तो सी भी क्या हो गया हमारा, करेक्ट हो गया, ठीक है। अब डी देख लेते हैं। D when x equal to minus two Q, when x equal to minus two Q the potential at O is this. तो जब माइनस टू होगा, यहाँ पर minus, sorry minus three Q है, तो माइनस थ्री क्यू होगा तो इस जगह पर क्या आ जाएगा, माइनस थ्री क्यू, तो आपका आंसर हो जाएगा ये, Five A Q upon two D plus A minus two Q upon two D. तो ये हो जाएगा आपका माइनस से आ, कम हो जाएगा तो ये हो जाएगा three A Q upon two D और ए की वैल्यू रख देंगे तो ये हो जाएगा three Q upon four root three pi epsilon naught A. Okay, तो I think ये भी सही है यहाँ पर, ये भी इससे इससे मैच कर गया तो I think ये भी सही होगा यहाँ पर, ठीक है। अगर कोई कैलकुलेशन मिस्टेक हो तो प्लीज़ चेक कर लेना, बाकी मुझे नहीं लगता कुछ होगा ऐसा गड़बड़, ठीक है। वेट, यहाँ पर एक मिस्टेक हो गई थी, यहाँ पर ये थ्री क्यू होगा, ये मिस्टेक हो गया था, यहाँ पर ये थ्री क्यू होगा, ये क्या होगा थ्री क्यू, ठीक है। तो ये बचेगा इधर टू और इधर भी टू बचेगा, ठीक है। और इसको मैं लिख सकता हूँ टू से टू कैंसिल हो जाएगा, टू से फोर कैंसिल हो जाएगा, तो टू पाई या two root three pi epsilon naught A. तो ये करेक्ट नहीं है, आ, थोड़ी सी गलती हो गई थी फाइव में से, मतलब यहाँ पर टू, मतलब यहाँ पर मैंने इस जगह पे मैंने माइनस टू क्यू रख दिया था, लेकिन ये क्या है, माइनस थ्री क्यू है, तो यहाँ से थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी, ठीक है। बाकी सब सेम है और कुछ है नहीं इसमें, ठीक है। ओके, तो अब अगर आपको ये आ, इस तरह से एक्सप्लेनेशन आपको सही लगी है और समझ में आ रहा है कि मैं मैं जो लिख रहा हूँ वो आपको समझ में आ रहा है और आप समझ पा रहे हो, तो मुझे कमेंट करके बताएँ कि हाँ ये तरीका सही है, आप इस तरह से वीडियो बना सकते हो, ठीक है। और मैं इसी तरह से वीडियो बना दूँगा। और आप अगर आप नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और ठीक है, और वीडियो को लाइक करना अगर आपको पसंद आई है तो, ठीक है। Thank you so much for watching the video and we will meet in next big session. ये तो बस जैसे जस्ट मैंने ऐसे ही थोड़ा सा आ, कराया था, थोड़ा सा एक्सप्लेन किया था, मतलब एक क्वेश्चन लेके मैं चेक करना चाह रहा था कि वीडियो किस तरह से बन रही है, आप लोगों को समझ में आती है या नहीं, ठीक है। Okay bye guys.